असलाम उलेकूं माइनम इस आसफा चीमा और आप देख रहे हैं फॉर्ण वर्ल्ड आज की आई टेक्नोलोजी अप्डेट्स में एक दफ़ा पिर हादर हूं कुछ मजीद लेटिस अप्डेट्स के साथ तुछले बात करते हैं हमारी आज की अप्डेट्स की हेडलाइन्स के ह यहां गुगल निया फीचर गीमिल में इंटरड्यूस करा आए है कि आप अप्डेट्स को आ अप्डेट्स को इनकी दीटेंग की तरफ जैसे की मैं आपको बताया है Samsung जो है वो अपनी two new devices, mid-range devices, जो है वो launch करने जा रहा है 2018 में, जैसे कि आप लोग जानते हैं, Samsung 2018 में बहुत साइड devices launch करने जा रहा है, अब जो है वो Samsung two mid-range devices, जो है वो J4 और J6 को launch करने जा रहा है, इसके जो तमाम specs and features हैं, उनके बारे में अगर हम बात करें, तो इनके specs and features काफी improve हैं, जो पुरानी devices launch की गई थी, उन devices से इनके तमाम specs and features को काफी improve किया गया है, तो चले, इनके specs and features की details में चलते हैं, इन दोनों को जो display है, J4 का जो display है, वो 5.5 inches है, और J6 का जो display है, वो 5.6 inches है, अगर इनके प्रोसेसर के बात की जाए, तो जो Samsung J4 का प्रोसेसर है, वो है quad-core 1.4 GHz और exynos 7570, और अगर हम बात करें, जो है वो प्रोसेसर के बारे में, तो वो है octa-core 1.4 GHz, exynos 7850, जी हाँ, ये इनके प्रोसेसर हैं, और इनके अगर हम camera's की बात करें, और जुस्ट अगर हम बात करें, इनकी storage के हवाले से, जो J4 का storage है, वो है 32 GB, और जो J6 का storage है, वो है 32 से 64 GB, और दोनों के साथ, micro SD card की facility भी available है, और जो इसमें software दिया जा रहा है, वो है Android 8.0, और ये software अप्डेटेड है, इसके साथ साथ में आपको ये भी बताती चलूँ, कि ये dual SIM है, एक जगा आप दो SIMS भी यूज़ कर सकते हैं, तो देखा, ये जाता है, इसमें काफी improved Samsung की mid-range devices में, काफी new और improved features जो हैं, वो introduced किये गें, let's see in future, ये devices कितनी successful होंगी, और Samsung के तमाम users के लिए ये good news है, कि उनको mid-range devices में, बहुत सारे features यूज़ करने के लिए मिल रहे हैं, चलते हमारी आज की second update की तरफ, हमारी आज की second update है, Gmail के offline feature के अपाले से, जी हाँ, Google जैसे कि आप जो जानते हैं, new features introduce करके, अपने तमाम Google users को जो है, आप delete कर सकते हैं, आप archive कर सकते हैं, और आप search भी कर सकते हैं, और तमाम ये features आप offline भी use कर सकते हैं, तो ये एक Gmail के तरफ से बहुत ही अच्छा initiative है, कि तमाम उसके users आप offline भी अगर आपके पास internet available नहीं है, तो आप offline भी इस feature को यूज़ कर सकते हैं, इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि ये feature सिर्फ जो है वो Chrome पर available होगा, अगर आप Gmail जो है वो Chrome से यूज़ कर रहे हैं तो ये feature आपको सिर्फ Chrome पर ही available होगा, otherwise आप Gmail जो है वो offline नहीं यूज़ कर सकेंगे, और इसके साथ साथ जो most important चीज़ है वो ये है कि Chrome जो है वो आपका 61 जो है वो upgraded होना चाहिए, या इसे higher जो है वो Chrome आपके phone में updated होना चाहिए, otherwise आप Chrome पर भी ये feature नहीं कर सकेंगे, और अगर आपका Chrome जो है वो 61 updated है तो आपको सेटिंग में जाना होगा, और सेटिंग में जाके आपको offline एक tab शो होगा जिस पर आपको क्लिक करकी इस setting को on करना होगा, और इस setting को on करने के बाद तभी आप इस feature को utilize कर सकते हैं, और इसके साथ साथ में आपको last setting बताती चलूँ कि अगर आप चाहते हैं कि offline आपका data safe रहे या फिर वो डिलीट हो जाए जब भी वो इंटरनेट पर connect हो, तो security setting में जाके आप ये feature भी जो है वो on कर सकते हैं, तो I think Google की तरफ से तमाम users के लिए good news, Google Gmail आप offline भी यूज कर सकते हैं, चलते अब हमारी आज की last update की तरफ हमारी आज की last update है Huawei की new watch के हवाले से, Huawei 2018 में watch 2 2018 के नाम से अपनी new smart watch लांच करने जा रहा है, Huawei ने last year अपनी watch 2 लांच की थी, अब वो upgraded version में watch 2 के नाम से ही जो है वो अपनी new watch launch करने जा रहा है, कहां यह जा रहा है इसके तमाम specs and features जो है वो अपनी previous watch जैसे ही होंगे, जैसे के last year watch 2 का जो processor था, वो Qualcomm 2100 था और उसका RAM था 768 MB RAM था और उसका storage था, वो था 4GB storage, 1.2 inch जो है वो डिस्पले था, तो question यहां पर यह raise होता है कि अगर तमाम features पुराने वाले ही इस watch में होंगे तो यह नई watch बनाने का क्या मकसद था, तो इस watch में मैं आपको बताती चलू, two new sensors का जो है वो इजाफा किया गया है, एक है capacitance sensor और जो दूसा sensor है वो है geomagnetic sensor, जो capacitance sensor है वो जो है वो आपकी environmental humidity जितनी वी आपकी environmental humidity है उसको महियर करेगा और जो geomagnetic sensor है वो आउट्डूर एरिया में अपनी tracking abilities को improved way में शो करेगा, बट still इसके बारे में ये information अभी confirm नहीं की गई कि यही specs and feature इस watch में होंगे, कहा यही जा रहा है कि इसमें mostly जो सारे features है वो अपनी previous watch वाले ही होंगे बट ये दो sensors का जो है वो इजाफा किया जाएगा, ये information जो है वो confirm तो हमें इसकी launching के बाद ही होगी, तो जो भी information हमें इसके बारे में confirm होगी वो हम आपसे जरूर शेयर करेंगे, तो ये थी हमारी आज की latest updates, मजीद details के लिए आप हमारी website भी visit कर सकते हैं और हमें comment करके भी हमसे सवाल कर सकते हैं, आज के लिए बस इतना ही अपना बहुत सारा ख्याल रखियेगा, द्वाव में याद रखियेगा, अलाहाफेज!